और Pegasus मामले में एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, आज सुप्रीम कोर्ट के एक निर्णय को लेकर राहुल गांधी जी ने पुनः उन्हीं शब्दों का उच्चारण किया जो वो हमेशा करते हैं। राहुल जी, आप इस विषय को लेकर कोर्ट नहीं गए थे, ना ही कांग्रेस पार्टी इस विषय को लेकर कोर्ट गई थी। कोर्ट में इस विषय पर लंबी चर्चा, लंबी बहस होने के पश्चात कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया है। और Pegasus मामले में एक बहुत महत्वपूर्ण बात है, सरकार के एफिडेविट के साथ मैं बैठा हूं, आप देख सकते हैं सरकार ने जो एफिडेविट दिया था उसमें स्पष्ट रूप से सरकार ने कहा है कि हम निवेदन करते हैं कोर्ट से कि जो फॉल्स नैरेटिव कुछ वेस्टेड इंटरेस्ट के ग्रुप के लोग Pegasus मामले में पूरे देश में बनाने की कोशिश कर रहे हैं, उस नैरेटिव को ध्वस्त करने के लिए यह आवश्यक है कि एक एक्सपर्ट्स की कमेटी गठित की जाए, एक एक्सपर्ट्स की कमेटी बनाई जाए। और आज कोर्ट ने एक्सपर्ट्स की कमेटी बनाई है। जो सरकार ने अपने एफिडेविट में कहा था, जो सरकार ने अपने एफिडेविट में प्रतिपादित किया था, वही हुआ है। The government in its affidavit, the copy of which I carry today, had categorically stated to the Supreme Court that we are also of the opinion that in order to counter the false narrative of certain vested interest group, it would be fair that if we establish a committee of experts and they look into this whole issue. And this is what has happened today on the floor of Supreme Court. एक एक्सपर्ट्स की कमेटी बनी है और सरकार ने भी यही अपने एफिडेविट में कहा था। और आप अगर ध्यान से इस एफिडेविट को पढ़ेंगे, इस एफिडेविट में कुछ शब्दों का प्रयोग किया गया है जो बहुत महत्वपूर्ण है। ये पूरा जो कंट्रोवर्सी बनाने की कोशिश की गई है, जो मैन्युफैक्चर्ड कंट्रोवर्सी है, it is based on certain conjectures, surmises and unsubstantiated reports. इन सभी विषयों का हवाला सरकार ने अपने एफिडेविट में दिया था और इन सब विषयों को लेकर आज एक कमेटी बनी है। कमेटी अपनी जांच करेगी। भारतीय जनता पार्टी लोकतांत्रिक मूल्यों में संपूर्ण रूप से विश्वास करती है। इस पूरे मसले को लेकर आदरणीय मंत्री श्री अश्विनी वैष्णव जी ने भी पार्लियामेंट के पटल पर अपने वक्तव्य को रखा था। वो वक्तव्य भी इस एफिडेविट के एनेक्सर में मौजूद है और आप सबने देखा था जब ये वक्तव्य रखा गया था किस प्रकार का व्यवहार, अलोकतांत्रिक व्यवहार कांग्रेस पार्टी का रहा था। वक्तव्य को छीन कर फाड़ देना, उस स्टेटमेंट की कॉपी को फाड़ देना और वो भी सदन के पटल पर, यह अपने आप में बहुत ही निंदाजनक थी।
राहुल जी, आपने वही शब्दों को रिपीट किया है और हमें लगता है आप तो कोर्ट गए नहीं, मगर एफिडेविट में जो सरकार ने कहा था आज उसी प्रकार से एक एक्सपर्ट कमेटी का गठन हुआ है। और अंत में मैं यह भी कहना चाहूंगा, does Rahul Gandhi really have faith on the court? आप याद करिए, हर विषय में ये कोर्ट जाते हैं। रफाल के विषय में भी कोर्ट गए थे, अन्य विषयों में भी कोर्ट गए थे। कोर्ट जब भी, भी अपना निर्णय सुनाती है, in a very undemocratic manner, the Congress party and particularly Mr. Rahul Gandhi has attacked the Supreme Court of India even. हर विषय में हमने देखा, हमने राम मंदिर के केस में भी देखा, रफाल के भी केस में देखा, और हर विषय में राहुल गांधी कोर्ट को अटैक करते हैं। भारतीय जनता पार्टी एक डेमोक्रेटिक पार्टी है। We believe in the process of democracy.